Hi everyone, hope you doing well. जैसे मैंने आपको हमारे इस साल की एजीएम में बोला था कि हम आपके लिए हमारी basic to advance master class series लाएंगे, जहां हम आपको कंप्लीट stock market के नॉलेज, जो आपको बहुत सारे ट्रेनर पाँच हज़ार से लेके फिफ्टी थाउजेंड तक भी चार्ज कर रहे हैं, वो सब हम इस कोर्स में आपको प्रोवाइड करेंगे, वो भी विदाउट एनी चार्जेस। सो ये होगा हमारा इस सीरीज़ का फर्स्ट वीडियो। सो बिना टाइम वेस्ट के हम अपना इंट्रो देखते हैं, जिसके बाद हम हमारा फर्स्ट सेशन चालू कर देंगे। So hi everyone, this is Praneet from Trader Insight. Let's start the video. आज हम एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट Dow Theory के बारे में बात करेंगे। आपने डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज या फिर डाउ का नाम तो सुना ही होगा बहुत सारे ट्रेनर्स के मुंह से। Basically Dow Jones industrial average एक stock market का इंडेक्स है जो यूनाइटेड स्टेट्स की थर्टी बड़ी पब्लिक कंपनीज का परफॉर्मेंस को मेजर करता है। This is same as our Nifty fifty जो indian stock market के फिफ्टी बड़ी कंपनीज को ट्रैक करता है। Dow Theory एक मार्केट एनालिसिस मेथड है जो सर चार्ल्स डाउ ने डेवलप किया है। अब सवाल ये होगा कि आखिर चार्ल्स डाउ है कौन? चार्ल्स डाउ एक्चुअली को फाउंडर थे डाउ जोन्स एंड कंपनी और द वॉल स्ट्रीट जर्नल के। द वॉल स्ट्रीट जर्नल का तो नाम आपने सुना ही होगा, जैसे हमारे indian stock market में दलाल स्ट्रीट जर्नल है, वैसे ही अमेरिका में वॉल स्ट्रीट जर्नल है। और मूवी भी आपने सुना ही रहेगा, वुल्फ ऑफ वॉल स्ट्रीट, तो आप समझ सकते हो कि कितना फेमस आदमी है। चार्ल्स डाउ को actually father of technical analyst भी माना जाता है, क्योंकि इन्होंने जो जो थियरीज बताए ना अपने टाइम पे, वो आज भी stock market में वैलिड है। अभी इनकी मैंने बहुत तारीफ कर ली है। अभी सवाल ये है कि आखिर इनकी थियरी क्या है। इनकी टोटल छः टेनेंट्स है या प्रिंसिपल आप बोल सकते हो, जिसमें इन्होंने अपनी पूरी थियरी को कवर किया है। उसमें से सबसे पहला टेनेंट जो है वो, वो क्या कहता है कि मार्केट में हमेशा सिर्फ तीन तरह का ट्रेंड होता है। फर्स्ट प्राइमरी ट्रेंड, फिर दूसरा सेकेंडरी ट्रेंड, फिर तीसरा micro trend. Primary trend long term trend है जो कई साल तक चल सकता है और इकोनॉमी में हुई चेंजेस के कारण ही होता है। This is usually from a year to many years. इसके बाद आता है सेकेंडरी ट्रेंड। सेकेंडरी ट्रेंड जिसको करेक्शंस का भी नाम दिया जाता है, ये जनरली प्राइमरी ट्रेंड के ऑपोजिट डायरेक्शन में एक शॉर्ट टर्म मूवमेंट्स होते हैं। This usually last from three weeks to several months. ये रिट्रेसमेंट जो रहता है ना, ऐसा माना जाता है कि वो थर्टी थ्री परसेंट से लेके सिक्सटी सिक्स परसेंट तक का मूव दे सकता है। एग्जैक्ट कितना होगा वो बताना पॉसिबल नहीं है किसी के लिए भी। और लास्ट जो है वो है माइक्रो ट्रेंड।
ये इन तीनों ट्रेंड में से सबसे अनरिलायबल ट्रेंड है। ये कुछ घंटे से लेके कुछ दिन तक भी चल सकता है। इसको मार्केट नॉइज़ भी बोला जाता है और जनरली जो भी मार्केट मैनिपुलेशन होता है ना, वो इसी ट्रेंड में होता है। जैसे आपको ये चार्ट में दिख रहा होगा निफ्टी फिफ्टी का, यहाँ ये जो मेजर ट्रेंड जो इसका दिख रहा है ना, वो अप ट्रेंड वाला, वो इसका प्राइमरी ट्रेंड बोला जाता है। अब इसमें ये देखिए, यहाँ पर ऐसे छोटे छोटे रिट्रेसमेंट है, ये सब इस प्राइमरी ट्रेंड का जो रिट्रेसमेंट है उनको सेकेंडरी ट्रेंड बोला जाता है। अब इसके बाद अब ये जो सेकेंडरी मूवमेंट या प्राइमरी ट्रेंड है, इसके बीच में आपको जो भी मूवमेंट्स या फिर ट्रेंड्स मिलेगा ना, बुलिश हो या बेरिश हो, उन सब मूव्स को हम माइक्रो ट्रेंड बोलते हैं। आई होप आपको ये वाला कॉन्सेप्ट समझ रहा है, ये तो प्रीटी सिंपल है, राइट। चलिए अब नेक्स्ट टेनेट पे चलते हैं, that is market phase. Charles Dow जब अपनी थियरी लिख रहे थे ना, तब उन्होंने नोटिस किया था कि आप मार्केट को टोटल थ्री फेजेस पे डिवाइड कर सकते हो। फर्स्ट फेज है अक्यूमुलेशन फेज, सेकेंड फेज जो है पब्लिक पार्टिसिपेशन फेज, और थर्ड जो है उसको डिस्ट्रीब्यूशन फेज बोलते हैं। अक्यूमुलेशन फेज में क्या होता है, इसमें जो भी बड़े बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं like F I I, D I I, वो स्टॉक्स को देखते हैं और अगर उनको लगता है कि स्टॉक्स डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल रहा है तो वो उसे बाय कर लेते हैं। अब ये बड़े इन्वेस्टर जो होते हैं ना, वो एक्चुअल मार्केट मूव कर सकते हैं। वो हमारे जैसे एक लाख या फिफ्टी लाख के कैपिटल के साथ बैठते नहीं है बाइंग और सेलिंग करने के लिए। इनका capital usually hundreds of crore में होता है। सो आप ही सोचिए, अगर उन्होंने इतना बड़ा ऑर्डर डाल दिया तो प्राइस का मूवमेंट क्या होगा, सीधा मार्केट भागने लग जाएगा और इनको वही स्टॉक्स कितना महंगा मिल जाएगा। तो वो क्या करते हैं, वो इसी पीरियड में ना स्टॉक्स छोटे छोटे क्वांटिटीज़ में बाय करते हैं और अपना एवरेज प्राइस ये डिस्काउंटेड प्राइस के आसपास ही लाते हैं। जब ये ऐसा करते हैं तब आप, तभी आपको यूजुअली मार्केट में कंसोलिडेशन मिलता है और ऑलमोस्ट सारे मेजर प्राइस एक्शन पैटर्न यही अक्यूमुलेशन या डिस्ट्रीब्यूशन फेज को ही डिटेक्ट करते हैं। अभी चलिए नेक्स्ट फेज देखते हैं, दैट इज पब्लिक पार्टिसिपेशन. ये वो फेज है जहां हम जैसे ट्रेंड फॉलोवर या ट्रेडर इस स्टॉक्स में इंटरेस्ट लेते हैं। इस फेज में प्राइस बहुत रैपिडली ग्रो होता है या तो बिजनेस न्यूज़ की वजह से प्राइस में एक बहुत बड़ा मूवमेंट आ जाता है। इसको इन सिंपल टर्म आप एक पैटर्न का ब्रेकआउट भी कंसीडर कर सकते हो। जैसे ही प्राइस ये कंसोलिडेशन को ब्रेक करता है ऊपर या नीचे साइड, तो इस फेज को हम पब्लिक पार्टिसिपेशन फेज बोलते हैं। अगर बुलिश फेज चल रहा है तो इसको ग्रीड फेज भी बोला जाता है और अगर बेरिश फेज चल रहा है तो इसको पैनिक सेलिंग फेज भी बोला जाता है। अब लास्ट फेज जो होता है उसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन फेज। ये जनरली वो फेज है जब एक नॉर्मल रिटेलर को पता चलता है या फिर न्यूज़ में आना चालू हुआ कि ये स्टॉक्स इतना ऊपर भागा है और स्टॉक में बहुत सारा बुलिशनेस है करके, जनरली यही टाइम रहता है जब ऑलमोस्ट मेजर बड़े इन्वेस्टर्स लाइक एफआईआई या डीआईआई अपने होल्डिंग सेल करना चालू कर देते हैं। अब जैसे अक्यूमुलेशन फेज में आपको समझाया था, वो एक साथ इतना बड़ा बाय ऑर्डर पंच नहीं कर सकते, सेम ईयर वो एक साथ इतना बड़ा सेल ऑर्डर भी प्लेस नहीं कर सकते। अगर उन्होंने इतना बड़ा सेल ऑर्डर डाला तो मार्केट रेडिकली गिर जाएगा। सो इसके लिए वो क्या करते हैं, इधर भी वो छोटे-छोटे क्वांटिटीज़ में सेल करना चालू कर देते हैं और अपने होल्डिंग्स को एक अच्छा एवरेज प्राइस में सेल कर लेते हैं। इसके बाद क्या होता है, जैसे सारे बड़े इन्वेस्टर इस स्टॉक्स में से बाहर चले गए तो खरीदने के लिए कौन बचा? कोई नहीं। इसलिए इस स्टॉक्स में बाद में एक बेरिश फेज चालू हो जाता है और लोग इसको पैनिक सेलिंग करना चालू भी कर देते हैं। अभी इसमें कई सारे इक्वेशंस हैं क्योंकि मल्टीपल एफ I I या डी I I involve होते हैं और ज़रूरी भी नहीं है कि एक बुलिश ट्रेंड के बाद पैनिक सेलिंग का ही स्टेज आए। जैसे ये एग्जांपल देखिए, इधर प्राइस अक्यूमुलेट हो रहा था, फिर कुछ टाइम बाद इधर पब्लिक पार्टिसिपेशन फेज आया और प्राइस इधर तक चला गया। और इसके बाद क्या हुआ रहेगा, एफ I I और डी I I को कुछ न्यूज़ की वजह से प्राइस अभी भी डिस्काउंटेड ही लग रहा होगा, तो इसके लिए उन्होंने वापस बाय कर लिया इधर, तो इसके लिए आपको इधर थोड़ा कंसोलिडेशन मिल रहा है। और देखिए फिर वापस प्राइस ऊपर चला गया, तो इसको आप डिस्ट्रीब्यूशन फेज नहीं मान सकते, ये भी आपको अक्यूमुलेशन फेज माना जाता है। ये पॉइंट आप हमेशा याद रखना कि जब तक आपको एक ब्रेकआउट या फिर कुछ नहीं मिलता तब तक आप डिसाइड नहीं कर सकते कि वो अक्यूमुलेशन फेज है कि डी अक्यूमुलेशन फेज है। आगे बढ़ने से पहले I would like to give a shout out to Chart Prime who are also today's video sponsor. जिनको नहीं पता, Chart Prime is a custom indicator service. ये बाकी सब इंडिकेटर सर्विस जैसे आपको सिर्फ बाई या सेल के टिप्स देने वाले सर्विसेज नहीं है। इनका गोल उन ट्रेडर पे फोकस्ड है जो अपने ट्रेडिंग करियर के मामले में सीरियस है और इनके टूल्स को एडिशनल कंफर्मेशन की तरह अपने एनालिसिस में यूज़ करेंगे। इनकी एक स्ट्रॉन्ग ट्रेडिंग कम्युनिटी भी है Discord पे, जहां ये लोग ट्रेड आइडियाज़ पोस्ट करते रहते हैं और नए सेटअप्स भी पोस्ट करते हैं। इनके इंडिकेटर्स में आपको काम के और ज़्यादा एक्यूरेट सिग्नल्स मिलते हैं बाकी के ट्रेडिंग सर्विसेज के कंपैरिजन में। रेट भी बाकी सर्विस प्रोवाइडर के कंपैरिजन में ऑलमोस्ट हाफ ही है, जिसमें ये आपको सिक्स इंडिकेटर्स प्रोवाइड करते हैं with twenty different unique confluence point जो आप अपने एनालिसिस में यूज़ कर सकते हो। Obviously this is not for everyone और मैं आपको गारंटी भी नहीं दे सकता हूँ कि ये आपको हमेशा पैसा बना के देगा, बट इतना तो हम भी जानते हैं कि हम ट्रेडर्स हैं और हम प्रोबेबिलिटी पे विश्वास करते हैं। So I would advise to take their one month subscription and try out their product yourself. और जितने एक्सपेरिमेंटेशन है, बैक टेस्टिंग करना है कर लो, अगर आपको सही लगता है तो ही कंटिन्यू करो, वरना मत करना, कौन फोर्स कर। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, अगर आपने वहाँ से अकाउंट ओपन किया तो आपको फोर्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा, जिससे आपको इफेक्टिवली ये प्रोडक्ट और सस्ते में मिल रहा है। So if you find it interesting then make sure to check them out. चलिए अब नेक्स्ट प्रिंसिपल पे चलते हैं, which is all news are discounted in the market. Market में कुछ भी नया आए, अच्छा या बुरा, वो आपको उसके स्टॉक प्राइस में अफेक्ट करते हुए दिखेगा ही। जैसे ये देखिए, मार्च 2020 जैसे ही न्यूज़ आया कि इंडिया ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन ला सकता है तो ऑलमोस्ट मेजर एयरलाइंस के स्टॉक्स में सेलिंग हुआ है। और जैसे ही लॉकडाउन का न्यूज़ आया, पूरा मार्केट ही गिर गया। इसलिए चार्ल्स डाउ ये कहते थे कि all news are discounted in market. चलिए नेक्स्ट प्रिंसिपल पे चलते हैं, which is indices और averages must confirm each other. अब जब चार्ल्स डाउ ये सब प्रिंसिपल प्रेजेंट कर रहे थे ना, तो उस वक्त यूएस में दो इंडाइसेस या एवरेजेस थे, एक जो उनका मैन्युफैक्चरिंग को रिफ्लेक्ट करता है और दूसरा जो उनकी इकोनॉमी को रिफ्लेक्ट करता है। लॉजिक ये था कि अगर समझो प्रोडक्शन बढ़ेगा कोई भी चीज़ का, तो ऑब्वियस है लॉजिस्टिक इंडस्ट्रीज को भी बेनिफिट होगा। इसलिए अगर आपको डाउ इंडस्ट्रियल एवरेज इंडेक्सेस में आपको अप ट्रेंड बिल्ड होते हुए दिख रहा है, तो आपको डाउ ट्रांसपोर्टेशन एवरेज में भी वो दिखना चाहिए। इसी मेथड से आप कंफर्म कर सकते हो कि प्रोडक्शन में एक नया ट्रेंड आया है। अगर डाउ इंडस्ट्रियल एवरेज ने एक अप ट्रेंड बनाया है बट डाउ ट्रांसपोर्ट एवरेज अभी भी अपना डाउन ट्रेंड कंटिन्यू कर रहा है, तो डाउ इंडस्ट्रियल एवरेज में अब तक अप ट्रेंड नहीं आया है और हम उसको ऐसा मान भी नहीं सकते। इसलिए अगर आप इंडिया में देखो, बैंकिंग सेक्टर का ट्रेंड एनालिसिस करते वक्त आप बैंक निफ्टी को तो एनालाइज करते ही हो, बट उसके साथ साथ आप एक बार निफ्टी को भी देख लेते हो। चलिए अब नेक्स्ट प्रिंसिपल पे चलते हैं, which is volume confirms the trend. ये पॉइंट तो काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड है। डाउ ये बिलीव करते थे कि अगर आपको कोई ट्रेंड कंफर्म करना है ना, तो हमेशा आप उसके वॉल्यूम्स को देखो। अगर एक प्राइस बढ़ रहा है that is with good volume, तो ही आप उस प्राइस के मूवमेंट को वैलिड मान सकते हो। इसलिए आपने सुना भी होगा जब भी कोई कंसोलिडेशन होता है तो ब्रेकआउट पे आप उसका वॉल्यूम देखना चाहिए, क्योंकि अगर एवरेज वॉल्यूम से ज़्यादा है ब्रेकआउट पे तो ज़्यादा चांसेस है कि वो ब्रेकआउट फेक आउट ना हो। अब हम लास्ट प्रिंसिपल पे चलते हैं, which is trend persist until a clear reversal occurs. एक फेमस साइंटिस्ट है जो हम सब जानते हैं, हमारे टेक्स्ट बुक में भी थे, सर आइजैक न्यूटन। अब आप पूछोगे प्रणीत, stock market में आप न्यूटन को क्यों ला रहे हो? क्या बोलूं, आदमी ही कमाल का था। सर आइजैक न्यूटन का एक लॉ है फिजिक्स में, first law of motion. A body at rest will remain at rest, a body in motion will remain in motion unless it is acted upon by an external force. ये सेम चीज़ चार्ल्स भी मानते थे कि stock market में वैलिड है। उनका कहना था कि प्राइस कंटिन्यू करता है अपना trend unless and until there is an external factor which might cause a reversal.
अब ये रिवर्सल आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल टास्क होता है। जो आपको रिवर्सल लग रहा होगा, हो सकता है वो सिर्फ एक रिट्रेसमेंट हो। इसलिए अपने पिछले प्रिंसिपल में उन्होंने बोला था कि ट्रेंड चेंज आप सिर्फ मल्टीपल एवरेजेस या फिर इंडाइसेस देख के ही कंफर्म कर सकते हो। बहुत सारे टेक्निकल टूल्स अवेलेबल है मार्केट में जो आपको ये काम करने में असिस्ट कर सकता है, जिसकी मदद से आप रिवर्सल स्पॉट कर सकते हो, like support resistance, price action, trend line, moving averages. कुछ इंडिकेटर्स तो ऐसे होते हैं जो लीडिंग इन नेचर भी होते हैं, जो आपको वार्निंग सिग्नल बहुत पहले दे देते हैं कि इसका मोमेंटम लॉस हो रहा है। बट सर चार्ल्स डाउ ये मानते थे कि प्राइस अपना करंट ट्रेंड कंटिन्यू करना ही प्रीफर करता है। सो ये अबाउट छः प्रिंसिपल्स थे जो चार्ल्स डाउ ने पोस्टुलेट किया था। कोई भी न्यू या एक्सपीरियंस ट्रेडर को ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए अगर वो stock market को अपना करियर बनाना चाहता है तो। इसलिए मैं इस सीरीज़ का फर्स्ट वीडियो Dow Theory पे रख रहा हूँ, क्योंकि मॉडर्न सारे टेक्निक्स इधर से ही आए हैं। मैं ये वीडियो में ट्रेंड एनालिसिस भी कवर करने वाला था, बट सिर्फ Dow Theory के ऊपर ही वीडियो इतना बड़ा बन गया है, मैं ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। बोलते गया बोलते गया तो चल ही रहा है वीडियो। <laughs> आई होप आपको हमारी ये Master Class Theory का फर्स्ट सेशन अच्छा लगा हो। आई नो इस वीडियो में ज़्यादा व्यूज़ नहीं आएगा क्योंकि लोगों को पॉपुलर यूट्यूबर्स की फ्री स्ट्रेटेजी सीरीज़ ही अच्छा लगता है, और वो basics of stock market में अपना टाइम क्यों इन्वेस्ट नहीं करना चाहते मेरे को तो नहीं पता। हम किसी को भी इजीली ब्लेम कर सकते हैं, बट एफर्ट करके मार्केट समझने के पीछे हम नहीं जाते। हम ये वीडियो उनके लिए बना रहे हैं जो स्टॉक मार्केट्स में न्यू है और stock market के बारे में डिटेल में नॉलेज जानना चाहते हैं, ताकि बाद में इस मार्केट से वो पैसा कमा सके। एक फेमस डायलॉग है, first learn from the market then earn from the market. <laughs> चलिए ये डायलॉग तो मार दिया मैंने। अगर आपको ये पीपीटी चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। So guys, if you like the video please support us by subscribing to the channel and hitting the bell notification, and do like the video and share the video. अगर आप हमको सपोर्ट करना चाहते हो तो UPI ID आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन में ज़ीरोधा का लिंक डाल दूंगा, हमसे अकाउंट ओपन करके आप चैनल की थोड़ी हेल्प कर सकते हो। और अगर आपको ये Backtesting शीट चाहिए तो मैंने इसे ऑलरेडी चैनल पे शेयर किया है, आपको एक वीडियो सजेस्ट हो रहा रहेगा या लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। प्लीज़ कमेंट में आपकी फीडबैक दीजिए और कौन सी स्ट्रेटेजी आप चाहते हैं कि हम बैक टेस्ट करें अपने फ्यूचर वीडियोज़ में, ये भी ज़रूर बताना। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट देख सकते हो और दूसरी स्ट्रेटेजीज के वीडियोज़ भी देख सकते हो। All the social media links will be in the description. Please follow us and show your support. More awesome contents are on the way. So see you next time.